अगर आपको फाइनेंशियल नॉलेज चाहिए तो rich dad poor dad से अच्छी वर्ल्ड की कोई बुक है ही नहीं। ये वर्ल्ड की नंबर वन फाइनेंशियल बुक है, बहुत ही ईजी वे में। इसमें आपको काफी सारी रियल इंसाइट्स मिलती हैं जिसको सुनने के बाद आप भी समझ जाएंगे कि जो भी अब तक आपको सही लगता था वो कहीं ना कहीं आपको फाइनेंशियली इंपैक्ट कर रहा है। इस बुक की दुनिया भर में करीब 44 मिलियन से भी ज्यादा कॉपी सेल हुई हैं और कई सालों से बेस्ट सेलर बुक्स की लिस्ट में भी है। तो ऐसी बेहतरीन बुक को जरूर पढ़िए, पर उससे पहले इस वीडियो को जरूर पूरा देखिए जिधर हमने टॉप 5 Lessons बताए हैं rich dad poor dad के बारे में, ताकि आपको सब कुछ इजी भाषा में समझ आ जाए। भले ही कुछ इजी हो या ना हो, पर चैनल को सब्सक्राइब करना तो सबसे इजी है ना, तो सबसे पहले यही वाला इजी काम करिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। कर लिया? चलिए। Lesson number 1, make money work for you. सब लोग पैसे के लिए भागते हैं और वहीं पैसों के लिए काम करते हैं, जो कि हम आम आदमी को उन टॉप 1% से अलग कर देता है, because rich people never work for money. जी हां दोस्तों, they make money work for them. शायद आपको कुछ समझ नहीं आया होगा, पर जहां पर हम रिस्क लेने से डरते हैं और हमेशा जॉब के पीछे ही भागते हैं, वहीं पर रिच लोग रिस्क लेने से डरते नहीं हैं और अपने पैसों को इन्वेस्ट करते हैं, लोगों को काम पर रखते हैं, Assets में इन्वेस्ट करते हैं, जो कि अल्टीमेटली उन्हें पैसा बना के देता है। और ये लेसन बुक का सबसे इंपॉर्टेंट लेसन है। Lesson number 2, work to learn skills not for money. अगर हम कहीं पर भी किसी के लिए भी काम कर रहे हैं तो हमारा मेन मोटिव होना चाहिए स्किल्स को सीखना, ना कि पैसा कमाना। रॉबर्ट, जो कि इस बुक के ऑथर हैं, उनके हिसाब से हम बस एक स्किल दूर हैं अमीर बनने के लिए। वो स्किल कुछ भी हो सकती है, चाहे मैनेजमेंट, कम्युनिकेशन स्किल, सेल्स या कुछ और, पर एक स्किल को जरूर मास्टर करना चाहिए और हमें इसी माइंडसेट के साथ आगे बढ़ना चाहिए। Lesson number 3, asset and liabilities. इस पूरी बुक में आपको इन शब्दों पर ज्यादा फोकस होता हुआ दिखेगा, जो बहुत ज्यादा जरूरी भी है। अगर आपको भी उन टॉप 1% क्लब में शामिल होना है तो उसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा कि एसेट क्या है और लायबिलिटीज क्या है। आसान भाषा में बोला जाए तो एसेट वो चीज है जिससे आपकी पॉकेट में पैसा आता है, वहीं लायबिलिटीज वो चीज है जिसकी वजह से आपका पैसा पॉकेट से बाहर जाता है। सिंपल। तो एसेट आपकी प्रॉपर्टी, स्टॉक, इन्वेस्टमेंट जैसी चीजें होती हैं जिस पर आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलता है। वहीं लायबिलिटीज आपका लोन, ईएमआई जैसी चीजें होती हैं। तो अब आप तो समझ ही गए होंगे ना कि आपको अपना पैसा कहां लगाना चाहिए और कहां कम खर्च करना चाहिए। Lesson number 4, saving money. Robert के हिसाब से पैसा कमाना मुश्किल नहीं है, बल्कि पैसों को सेव करना ज्यादा मुश्किल है, जो कि आप में से बहुत से लोग रिलेट भी कर पाओगे। इस बुक में आपको कई सारे ऐसे तरीके मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप पैसे बचा पाओगे। पैसे बचाने के बाद आप उन्हें इन्वेस्ट कर सकते हो और अच्छा रिटर्न ले सकते हो, जिससे आपको लॉन्ग टर्म में काफी फायदा होगा। Lesson number 5, financial literacy is the key.
ये एक ऐसी बहुत ज़रूरी चीज़ है जो कि हमें स्कूल में नहीं सिखाई जाती है, पर अगर आपके पास फाइनेंशियल नॉलेज नहीं है तो कहीं ना कहीं आप बहुत सारी गलतियां करेंगे। हालांकि हमारे एजुकेशन सिस्टम में भले ये ना हो, पर हम अपनी वीडियो में अक्सर आपको ऐसी एजुकेशनल नॉलेज देते रहते हैं। इस चैनल को इसीलिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। जो मैंने शॉर्ट में बताया है उस पर ज़रूर फोकस करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कहाँ क्या हो रहा है आपके फाइनेंशियल वे में, ठीक है। अगर पसंद आई हो वीडियो तो बताइए मुझे, और इनमें से सबसे ज़्यादा अच्छा लेसन कौन सा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। मिलते हैं आपसे अगले मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।